नमस्कार, KP news चौबीस सेवन में आपका स्वागत है। मैं हूं आयुषी विजयवर्गीय आपके साथ और आप देख रहे हैं हमारा राजस्थान बुलेटिन। तो चलिए खबरों के सफर की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। राज्यपाल मिश्र ने मेहंदीपुर बालाजी के दर्शन कर प्रदेशवासियों की खुशहाली की कामना की। यू डी एच मंत्री खर्रा ने किया कामयाब कोटा के पोस्टर का विमोचन। गुलखेड़ी में कलश यात्रा के साथ नानीबाई का मायरा कथा शुरू। राजस्थान के बारह जिले से राज्य के शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के गांव चरडाना स्थित राम तलाई पर ग्यारह हजार दीपक जलाकर भव्य कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। इटावा क्षेत्र के पाडली ग्राम में राजकीय विद्यालय में स्वेटर वितरण कार्यक्रम संपन्न हुआ। अब देखते हैं समाचार विस्तार से। मेहंदीपुर बालाजी ट्रस्ट की ओर से अयोध्या में रामलला प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर महाप्रसाद के ट्रकों को रवाना किया गया। अजीम खान चिनाइटा मेहंदीपुर बालाजी राज्यपाल कलराज मिश्र गुरुवार को मेहंदीपुर बालाजी पहुंचे। वहां उन्होंने मुख्य मंदिर में बालाजी के दर्शन कर देश और प्रदेशवासियों की समृद्धि, संपन्नता और खुशहाली की कामना की। राज्यपाल ने गुरुवार को मेहंदीपुर बालाजी स्थित श्री राम मंदिर में भी पूजा अर्चना की। इसके बाद उन्होंने वहीं मेहंदीपुर बालाजी ट्रस्ट की ओर से अयोध्या में बाईस जनवरी को रामलला प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर भेजे जाने हेतु महाप्रसाद के रूप में इक्यावन हजार किलो वजन के ढाई लाख देशी घी के लड्डू के ट्रक भी झंडी दिखाकर रवाना किए। इस अवसर पर सांसद घनश्याम तिवारी भी उपस्थित थे। ट्रस्ट द्वारा महाप्रसाद के साथ एक लाख राम नाम के दुपट्टे और दो हजार कंबल भी अयोध्या भेजे गए। कोटा यू डी एच मंत्री झाबर सिंह खर्रा ने बुधवार को कोटा प्रवास के दौरान कामयाब कोटा अभियान के पोस्टर का विमोचन। उन्होंने कहा कि कामयाब कोटा अभियान में सभी संबंधित विभागों की पूरी निष्ठा के साथ सक्रिय भागीदारी रहे, जिससे यह अभियान सफल बने। जिला कलेक्टर डॉक्टर रविंद्र गोस्वामी ने बताया कि कोटा जिले में शांति, स्वच्छता एवं समृद्धि को बढ़ावा देने के लिए इस अभियान की संकल्पना की गई। इसके अंतर्गत विभिन्न विभागों के समन्वय से कार्य योजना बनाकर कार्य किया जाएगा। उन्होंने बताया कि प्रथम चरण में कोचिंग सेक्टर के उन्नयन, पर्यटन व उद्योग में नए अवसर, स्वच्छता, आमजन की समस्याओं के समयबद्ध निस्तारण तथा मेडिकल क्षेत्र में गुणवत्तापूर्ण सेवा के विकास विभिन्न विभागों के समन्वय से कार्य किया जाएगा। कोटा से फरीद खान की रिपोर्ट। छिपाबड़ोद तहसील क्षेत्र के गुलखेड़ी गांव में महादेव नवयुवक मंडल एवं ग्रामीणों के सहयोग से श्री कृष्ण नंद गौशाला में बुधवार को नानीबाई का मायरा कथा का शुभारंभ किया गया। इस दौरान गांव के राधा वल्लभ मंदिर में कलश यात्रा निकाली गई, जो प्रमुख मार्गों से होते हुए कथा स्थल श्री कृष्ण नंद गौशाला पहुंची। इसके बाद कथा का शुभारंभ किया गया। कथावाचक योगेंद्र कृष्णा महाराज प्रतिदिन दोपहर साढ़े बारह बजे से साढ़े तीन बजे तक कथा का वाचन करेंगे। कथा का समापन बीस जनवरी को होगा। साथ ही कथा में आसपास के गांव से सैकड़ों श्रद्धालु पहुंचे। रिलावन से ज्योति विजय की रिपोर्ट।
अयोध्या में बाईस जनवरी को भगवान श्री राम अपने भव्य मंदिर में विराजित होंगे। इस दिन देश भर में दीपावली मनाई जाएगी। वहीं राजस्थान के बारह जिले से राज्य के शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के गांव चरडाना स्थित रामतलाई पर ग्यारह हजार दीपक जलाकर भव्य कार्यक्रम आयोजित किया जाए, जिसको लेकर ग्रामीणों ने तैयारी शुरू कर दी है। ग्राम पंचायत चरडाना के सरपंच मंत्री मदन दिलावर के छोटे भाई कृष्ण मुरारी दिलावर ने रामतलाई स्थित बालाजी धाम पर गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की और बताया कि उनके भाई मंत्री मदन दिलावर ने प्रण लिया था कि अयोध्या में जब तक भगवान श्री राम का भव्य मंदिर नहीं बन जाता और प्रभु श्री राम उसमें विराजित नहीं हो जाते, तब तक वो गले में माला नहीं पहनेंगे। मदन दिलावर छठी बार विधायक बने हैं, जो कि अभी राजस्थान सरकार में शिक्षा मंत्री हैं, जिन्होंने अभी तक अपने गले में माला नहीं पहनी। कृष्ण मुरारी ने बताया कि उनके भाई मदन दिलावर का जो प्रण था वह पूर्ण होने जा रहा है, जिससे ग्रामीणों में खुशी का माहौल है। बाईस जनवरी के इस पुनीत दिन पर गांव में रामतलाई पर भव्य कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। ग्यारह हजार दीपक जलाए जाएंगे। वहीं छह घंटे तक आतिशबाजी की जाएगी। साथ ही बड़ी एल ई डी स्क्रीन पर सीधा अयोध्या का प्रसारण दिखाया जाएगा। इस अवसर पर गांव में दस हजार से अधिक लोग एकत्रित होंगे, जहां भोजन प्रसादी का कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। उन्होंने बताया कि मंत्री मदन दिलावर की दो प्रतिज्ञाएं थी। पहली प्रतिज्ञा थी कि जब तक कश्मीर से धारा तीन सौ सत्तर नहीं हटेगी वो चारपाई या बेड का उपयोग नहीं करेंगे, जमीन पर ही सोएंगे। जब धारा तीन सौ सत्तर हटी उसके बाद उन्होंने चारपाई और बेड का उपयोग किया। अब भगवान श्री राम अपने भव्य मंदिर में विराजित होंगे। ये प्रतिज्ञा भी दिलावर की पूर्ण होने जा रही है। इसके बाद ही वो अपने गले में माला धारण करेंगे। इसको लेकर गांव में खुशी का माहौल है, जिसको लेकर ये भव्य कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, जिसकी तैयारी जोरों शोरों से जारी है। बारह से ब्रजेश यादव की रिपोर्ट।
मैं मेघराज मीणा, ग्राम पंचायत चरना वार्ड पंच। ये सामने जो छोटा सा गांव है, ये हमारा ग्राम पंचायत चरडाना मुख्यालय का वार्ड नंबर तीन ग्राम अरडाना है। हमारे बड़े भाई साहब श्री मदन जी दिलावर यहीं वार्ड नंबर तीन के रहने वाले हैं। हमारा सौभाग्य है कि भाई साहब लगातार छठी बार विधायक हैं, चार बार अटरू विधानसभा से रहे और दूसरी बार रामगंज मंडी से हैं और तीसरी बार राजस्थान सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं। वो इसी गांव के इसी मोहल्ले के वार्ड नंबर तीन के रहने वाले हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो भाई साहब मेरे पास बैठे हैं, मेरे बड़े भाई साहब श्रीमान कृष्णराज दिलावर, वो भी इसी वार्ड से हैं, मैं भी उसी वार्ड से हूँ और ये लगातार तीसरी बार सरपंच हैं और मैं इनके साथ तीसरी बार वार्ड पंच हूँ। और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि हमारे बड़े भाई साहब सम्मान्य मदन जी दिलावर ने जो दो प्रण किए थे वो बहुत जटिल प्रण थे। लोग विचार करते थे कि ये प्रण कभी पूरे होंगे या नहीं होंगे, लेकिन मैं तो कहता हूँ भगवान श्री राम और हमारे बालाजी महाराज की कृपा से हमारे देश के सम्मानित प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र जी मोदी ने जब इस देश की कमान संभाली तो उन्होंने उत्तर प्रदेश में ऐस, ऐसे व्यक्ति को सीएम बनाया कि मोदी और योगी की जोड़ी ने मिलकर अयोध्या में जो फैसला लंबित था उसको।
इटावा क्षेत्र के पाडली ग्राम में राजकीय विद्यालय में स्वेटर वितरण कार्यक्रम संपन्न हुआ। लोकसभा अध्यक्ष कोटा के सांसद ओम बिरला की पहल पर इटावा क्षेत्र के गांव पाडली में राजकीय विद्यालय में स्वेटर वितरण कार्यक्रम संपन्न हुआ, जिसमें छात्र छात्राओं को बीजेपी कार्यकर्ताओं द्वारा स्वेटर वितरित किए गए। कार्यक्रम में भाजपा नगर अध्यक्ष बृजराज सिंह हाड़ा, मंडल उपाध्यक्ष जगदीश कुशवाहा, मंडल महामंत्री बद्रीलाल मीणा, बूथ अध्यक्ष चंद्रभान सुमन, मुरारी लाल गोचर, पप्पू लाल सुमन, तेजमल सुमन इत्यादि भाजपा कार्यकर्ता उपस्थित थे। इस दौरान स्वेटर मिलने पर छात्र छात्राओं के चेहरे खिल उठे। जितेंद्र कुमार नागर की रिपोर्ट। यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, जल्द लौटेंगे।
हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद। चौबीस घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुभते सवालात और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें K P news twenty four seven.
Break के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। हेरिटेज निगम महापौर मुनेश गुर्जर ने महादीपोत्सव के उपलक्ष्य में चलाया विशेष सफाई अभियान। पार्षदों व अधिकारियों के साथ खोले के हनुमान जी मंदिर और परिसर में चलाया विशेष सफाई अभियान। मौजूद रहे पार्षद सुरेश नावरिया, इंद्रराज नैनीवाल, महेंद्र पहाड़िया, उपायुक्त स्वास्थ्य नूर मोहम्मद, मुख्य स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर सोनिया, उप निदेशक जनसंपर्क मोतीलाल वर्मा, प्रभारी पशु प्रबंधन शाखा डॉक्टर महेश शर्मा आदि रहे मौजूद। महापौर ने मंदिर के पुजारी को भेंट की महादीपोत्सव हेतु दीपक किट, डस्टबिन, झाड़ू, वाइपर भी मंदिर प्रबंधक को सौंप पूजा अर्चना कर किया सफाई कार्य। फर्श, चौके व आंगन धोए। जागो जयपुर जगमग जयपुर थीम दिया है आयुक्त अभिषेक सुराना ने। निगम की ओर से सफाई सहित सभी कार्य कार्यक्रम इसी थीम के साथ चलेंगे। जयपुर से अकरम खान की रिपोर्ट। लोकसभा अध्यक्ष माननीय ओम बिरला भारत सरकार की नई दिल्ली की पहल पर उनके द्वारा इस भीषण ठंड के मौसम में सर्दी से बचाव हेतु राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय गीता में कक्षा एक से बारहवीं कक्षा तक के दो सौ पचासी छात्र छात्राओं को निःशुल्क स्वेटर वितरण समारोह प्रधानाचार्य मुकेश कुमार शर्मा की अध्यक्षता में आयोजित किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि भाजपा नेता मंडल उपाध्यक्ष दिनेश नंदवाना रहे। वहीं विशिष्ट अतिथि भवानी शंकर वैष्णव, बृजमोहन आर्य, ओम प्रकाश नागर, मुकेश गावरिया रहे। सभी अतिथियों के द्वारा स्वेटर्स का वितरण किया गया। भाजपा नेता दिनेश नंदवाना ने कहा कि कार्यक्रम माननीय लोकसभा अध्यक्ष सांसद ओम बिरला के द्वारा स्थानीय भाजपा कार्यकर्ताओं के माध्यम से स्वेटर्स का वितरण किया गया। छात्र छात्राओं ने स्वेटर मिलने पर खुशी जाहिर की। वहीं ग्रामवासियों ने सांसद ओम बिरला के इस कार्य की प्रशंसा की। इटावा से संवाददाता जितेंद्र कुमार नागर की रिपोर्ट। दिगोई क्षेत्र के ग्राम डुंगरजा में चल रही अखंड श्री रामचरितमानस की वर्षगांठ पर आयोजित श्री राम कथा के पंचम दिवस पर कथा व्यास आचार्य रामजी महाराज इटावा उत्तर प्रदेश के द्वारा सुनाया गया कि जब राम के राज तिलक की तैयारियां की जा रही थी तभी महारानी केकई ने महाराजा दशरथ से अपने दो वचन मांगती है और कहती है कि पहले राम की सौगंध खाएं और मेरे वचन मुझे दे। राजा दशरथ खुशी में रानी से कहता है कि जो मांगे मैं वही दूंगा। तब महारानी केकई दशरथ से मांगती है कि मेरे बेटे भरत को राजगद्दी मिले और राम को चौदह साल का वनवास मिले। इतना सुनते ही महाराजा दशरथ धरती पर गिर जाते। राम सहित सब यहाँ पहुंचते हैं। राम जी जब वनवास को जाने लगते हैं तो उनके साथ सीता जी व लक्ष्मण जी भी तैयार हो जाते हैं। श्री राम के वन की जाने की बात सुनकर पूरा अवधपुरी रो पड़ा। माता कौशल्या, अवधपुरी के नर नारी, जहां तक कि पशु पक्षी और वहां की वनस्पति भी मुरझा जाती। राम का इतना प्रेम अब तो अवधपुरी के प्रति था कि राम का राज्य होना था, लेकिन माता और पिता की आज्ञा का पालन करने के लिए राम चौदह साल के लिए वनवास को निकल पड़े। इसके उपरांत अध्यक्ष द्वारा बताया गया कि रामचरितमानस पर आधारित लिखित बाल प्रश्नोत्तरी का आयोजन उन्नीस जनवरी को साढ़े सात बजे किया जाएगा, जिसमें आप सभी अपने अपने बाल गोपाल को परीक्षा में भाग लेने के लिए प्रेरित करें। कथा के अंत में मुख्य अतिथि डॉक्टर सुनीता हरदावत, पदेन प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी व मुख्य यजमान रघुनाथ नागर व सभी भक्तों द्वारा आरती की तथा उपस्थित सभी श्रोताओं श्रोताओं को प्रसाद वितरित किया गया। इटावा से संवाददाता जितेंद्र कुमार नागर की रिपोर्ट। जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी मंत्री ने ली जल भवन में मेजर प्रोजेक्ट्स की समीक्षा बैठक। जिलों के प्रभारी मुख्य अभियंता एवं अतिरिक्त मुख्य अभियंता अपने दौरे में प्रोजेक्ट साइट पर जाकर वस्तु स्थिति देखें, हर माह दौरे करें। जल भवन में बैठे अधिकारी, जलदाय मंत्री, ठेकेदार फर्म प्रोजेक्ट्स में देरी करे तो संबंधित अभियंता की भी जिम्मेदारी तय हो। प्रोजेक्ट्स के दिन प्रतिदिन आधार पर हो मॉनिटरिंग। जलदाय मंत्री। जयपुर से अकरम खान की रिपोर्ट। जोधपुर से एक बड़ी खबर है। यहां आज आसाराम के समर्थकों ने एक वकील को सरेराह पीट। बता दें कि आज नए हाईकोर्ट परिसर में अधिवक्ता से समर्थकों ने मारपीट की है। वकील दिल्ली से आसाराम की पैरवी करने आए थे। इस घटना को लेकर अधिवक्ताओं में भारी आक्रोश व्याप्त है। वकीलों ने आरोपी को पकड़कर पुलिस के हवाले किया है। जानकारी के लिए बता दें कि आज जोधपुर हाईकोर्ट में आसाराम की याचिका पर सुनवाई होनी। वकील विजय साहनी दिल्ली से आसाराम की पैरवी करने आए थे, पर किसी बात को लेकर आसाराम के समर्थकों ने नए हाईकोर्ट परिसर में अधिवक्ता से मारपीट कर डाली। जानकारी के मुताबिक आसाराम के स्वास्थ्य कारणों को लेकर हाईकोर्ट में एक पिटीशन डाली गई थी। घटना के बाद वहां मौजूद अधिवक्ताओं ने आरोपी को कुड़ी थाने पुलिस के हवाले कर दिया है। हालांकि इस घटना के बाद अधिवक्ताओं में भारी आक्रोश। चलिए एक बार फिर से नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। राज्यपाल मिश्र ने मेहंदीपुर बालाजी के दर्शन कर प्रदेशवासियों की खुशहाली की कामना की। यू डी एच मंत्री खर्रा ने किया कामयाब कोटा के पोस्टर का विमोचन। गुलखेड़ी में कलश यात्रा के साथ नानीबाई का मायरा कथा शुरू।
राजस्थान के बारां जिले से राज्य के शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के गांव चरडाना स्थित रामतलाई पर ग्यारह हजार दीपक जलाकर भव्य कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। इटावा क्षेत्र के पाडली ग्राम में राजकीय विद्यालय में स्वेटर वितरण कार्यक्रम संपन्न हुआ। KP news के राजस्थान बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम ताजा खबरों के लिए आप बने रहिए KP news twenty four seven के साथ। धन्यवाद।